दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल MP Academy में दोस्तों MP PSC से related कुछ न्यूज है जो हम आपके सामने आज साजा करेंगे तो सबसे पहले हम सुरुआत करते हैं इस न्यूज से बुद्वार को PSC के अभ्यर्थियों ने जो बिभिन नमागों को लेकर मत्यप्रदेश लोक सेवा आयोग के कार्याले में पहुँचकर नारे वाजी की थी उसका परिणाम ये हुआ है कि जाकर के उन्होंने उपसचिव जो राकी सहाय है आयोग के उपसचिव हैं इनसे बातचीत की जिसमें उन्होंने बताया कि कोर्ट और कोरोना के कारण कोर्ट में आप सभी को पता है OBC का जो 27% आरच्छन का मामला है लंबिच चल रहा है साथ अक्टूबर को उसकी अंगली सुनवाई है और कोरोना के कारण बहुत से परिणाम और परिच्छा रुकी हुई है जिसे अंगले महीने से जारी किया जाएगा अंगले महीने का मतलब यह है वाली बात यह है दोस्तों कि जो MPPSC के परिणाम रुके हुए हैं कोट ने इसके सिर्फ मुख्य परडाम पर जो लाश्ट में मेरिट लिष्ट बनती है सिर्फ उस पर रोग लगाया हुआ है ना कि प्री पर मैंस पर किसी भी चीज़ पर रोग नहीं लगी है लाश्ट में जो मेरेट बनती उस पर रोग लगी हुई है तो इन्हों ने यही बोला है जो उप सचेवराखी सहाय है कि रेजल्ट अभी तक नहीं आया है 2019 की मुख्य पर इच्छा का रेजल्ट नहीं आया 2020 का जो प्रीववा था उसका रेजल्ट नहीं आया है और 2021 का जो नौटिफिकेशन आना था वो भी नहीं आया है तो इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि यह सब कब आ सकते हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं MPPSC 2019 का जो मेंस रिजल्ट डेट है यह इसकी पूरी-पूरी संभावना है कि यह 10 से 15 दिन के बीतर इसका रिजल्ट आ जाएगा 2019 के मेंस का रिजल्ट आ जाएगा दोस्तो आज 1 अक्टूबर को यह बात बोली जा रही है तो आप ध्यान रखिएगा 10 से 15 दिन के अंदर इसका रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा इसके बाद बात करते हैं जो MPPSC 2000 प्री है इसके रिजल्ट में थोड़ी सी देरी ह क्योंकि क्योंकि आपको सबी को पता है कि इस पर अभी कोट में ऱोश्टर सिस्टम की भी बात चल रही है रोश्टर सिस्टम को हटाने की बात चल रही है और ovc k consultant ने प्रभावित होता है अपना बहुत सारी बात रहे हैं तो इस सब को देखते हुए थोड़ा MPPSC जो 2020-2021 का प्री है 2021 के जो प्री का रिजल्ट है इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है लेकिन जैसा कि राखी सहाई जी ने बोला है कि यह सभी की सभी जो क्वेरीज है जो गतिविदियां यह अक्टूबर मन्त में कम्प्लीट हो जाएंगे या महिने में आ जाएगा अक्टूबर मन्त में आ जाएगा MPPSC 2019 मैंस की मैंने रेजल्ट डेट भी आपको बताई 10 से 15 दिन के भीतर इसका रेजल्ट देखने को मिल सकता है अब बात आती है MPPSC 2021 के प्री के नॉटिफिकेशन की तो दोस्तों इस पे तो कोई भी बिल्कुल भी नहीं है ना तो इसके नॉटिफिकेशन डालने पर रोक है ना प्री कराने पर रोक है अभी इसका नॉटिफिकेशन जारी कर देंगे फिर एक्जाम भी कंडेक्ट करा सकते हैं प्री का इस पर कोई रोक नहीं है रोक सिर्फ लगाई गई है मेरिट लिस्ट पर वहां पर आर ठीक है तो आज एक तारीक है 6-7 अक्टूबर तक आपको MPPSC 2021 का नॉटिफिकेशन देखने को मिल सकता है बने रही है हमारे साथ इसी तरह की डेली अपडेट के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल जैन्द जैभारत